हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल आदाब, नमस्कार, वणक्कम। जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं हूं आपका अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA और काफ़ी दिनों के बाद अपने क्लिनिक पे आके वीडियो बनाने का मौका मिला है। और चलो, ज़िंदगी फिर नए सिरे से दोबारा से वहीं पे जहाँ से चलती आई है, मेरे अपने दिल्ली से वापस आ चुका हूँ। एंड थैंक यू कोलकाता, एक बार फिर बोलूँगा। आज की गुड न्यूज़, गुड न्यूज़ से तो सबसे बड़ी गुड न्यूज़ है कि केसेस कम आए हैं, लेकिन उससे बड़ा एक और कुछ और इन्फॉर्मेशंस हैं जो शायद जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा। और उसमें से है कि अभी जो कोविड हो रहा है, अभी जो कोविड हो रहा है उसका सबसे मेन सिम्टम क्या है। और जो मैं पहले भी अपने लाइव वीडियो में भी बता चुका हूँ कि इस बार कुछ अलग सिम्टम हैं। और बताता हूँ, चलो पहले शुरू करता हूँ आज की गुड न्यूज़। और ग्यारह हज़ार सात सौ तिरानवे केसेज आए हैं, 96,700 एक्टिव केसेज हैं जो 0.21% है टोटल केसेस का, 27 डेथ हुई हैं। अगर आप ध्यान से देखें, एक्टिव केसेस अब रुक से गए हैं, अब नहीं बढ़ रहे हैं। मतलब वो क्या एक दो हज़ार बढ़ गए तो बढ़ गए, अदरवाइज एक्टिव केसेस बढ़ गए हैं। एक्टिव केसेस का बढ़ना ये बता रहा है कि हम बिल्कुल पीक के ऊपर खड़े हुए हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि अब शायद केसेस कम होने शुरू हो जाएंगे। हालांकि अभी आज मंगलवार है तो आज तो कम केसेस आते ही हैं, तो अब असली पता चलेगा दो दिन के बाद। तो एनीवेज उम्मीद करते हैं सब ठीक ठाक है और ठीक ठाक होगा। और मैं भी घूम फिर के आ रहा हूँ तो मुझे भी कोई ऐसा कुछ खास दिखा नहीं है कोविड का कोई बहुत ज़्यादा प्रकोप हो। हर जगह लाइनें लगी हुई हैं, हर जगह पता नहीं कौन सी इकोनॉमी डाउन हो गई और क्या हुआ है, समझ से बाहर है। जहाँ भी जाऊँ वहाँ लाइनें ही लगी हैं, शॉपिंग के लिए लाइनें लगी हैं, हर चीज़ के लिए लाइनें, खाने पीने में लाइनें लगी हुई हैं। दिल हमारा डेली पॉजिटिव रेट 5.6 है और वीकली पॉजिटिव रेट 3.39 है। महाराष्ट्र में आए हैं दो हज़ार तीन सौ उनसठ केसेस, केरला बत्तीस सौ, कर्नाटका छः सौ सत्रह, तमिलनाडु चौदह सौ और आंध्रा 43, यूपी 449, वेस्ट बंगाल 550, दिल्ली 628 और दिल्ली में तीन डेथ हुई हैं। तो दिल्ली का फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा है, आज छः सौ अट्ठाईस हैं तो कल पंद्रह सौ होंगे। तो यही मैं बात पिछले वीडियो में भी कर रही थी कि इतने ज़्यादा फ्लक्चुएशन क्यों हो रहे हैं, क्या कहीं टेस्टिंग में इतना ही फ्लक्चुएशन है, क्या वहाँ पे इतने कम ज़्यादा हैं, या इसका कारण छुट्टियाँ हैं, जब मौका मिला तब टेस्ट कराओ, <laughs> पता नहीं। ओडिशा में 69, राजस्थान में 97, गुजरात में 350, चंडी छत्तीसगढ़ में 125, मध्य प्रदेश में 74, हरियाणा में 450, बिहार, अरे बिहार भाई 133, तेलंगाना 477, पंजाब 129, आसाम 60, जम्मू कश्मीर 67, यूके 32, जम्मू कश्मीर, झारखंड 32, हिमाचल 94, गोवा 130, मिजोरम 41 एंड चंडीगढ़ 52। तो कुल मिला के हाल चाल ठीक ठाक है।
अभी तक हमारे पास 197.31 करोड़ वैक्सीन लग चुकी हैं और मुंबई में केसेस आए हैं 1062 तो केसेस वहाँ पे भी कम हो रहे हैं और रिकवरी रेट है हमारा करीब 96.58 परसेंट। ठीक है तो अब आते हैं दूसरी खबर के ऊपर जो कि इम्पोर्टेंट खबर है और काफ़ी लोग इसका वेट भी कर रहे हैं और वो है वैक्सीन मिक्सिंग का, बूस्टर का, specially booster as a mixer, mixing dose. मतलब आपने अगर पहले कोविशील्ड लगवाई है कोर या कोवैक्सीन लगवाई है तो उसके बाद बायोलॉजिकल ई की कोर्बेवैक्स कम जो एक है उसको शायद अब आगे एंटी नेशनल जो technical advisory group of immunisation है आज उसको रिकमेंडेशन दे दे, आज नहीं तो कल, ऐसा लग रहा है। तो आपके पास एक बूस्टर के लिए एक ऑप्शन होगा कि आप जो वैक्सीन पहले लगी है वो तो हम लगवा ही सकते हैं एज ए बूस्टर, लेकिन ये देखा गया है कि mixing of vaccine is for better और मोर एफिकेशियस। ठीक है, कि अगर अलग ये देखा गया कि मिक्सिंग से ज़्यादा इम्यूनिटी बनती है, ये हमारे यहाँ पे भी स्टडी हो चुकी है इंडिया के अंदर। तो चलो लेट्स सी, देखते हैं पहले तो अब बूस्टर किसको लगवानी है नहीं लगवानी है। अब लोग मेरे से पूछेंगे फिर यहाँ पे, तो मैं फिर बोलूँगा कि मेरा भाई वीडियो जाके देख लें। आज थोड़ी एनर्जी कम लग रही है ना, क्या करूँ यार, थका हूँ इतने सारे, रात को दो बजे पहुँचा हूँ घर पे, फिर सुबह आ गया हूँ। एनपीसी जो लीडर हैं छगन भुजबल जी, वो पॉजिटिव हो गए। अब क्या फ़ायदा पॉजिटिव नेगेटिव होने का, अब तो कांड हो गया आपके यहाँ। पाकिस्तान ने ऑर्डर करा है कि अब डोमेस्टिक फ़्लाइट में भी मास्क लगाने पड़ेंगे क्योंकि वहाँ पे कोविड के केसेस में काफ़ी बढ़ोतरी हो गई है। तो पाकिस्तान हिंदुस्तान का हाल एक जैसे ही चल रहा है, कोई ज़्यादा फ़र्क है नहीं। अमरनाथ यात्रा जो बंद पड़ी हुई थी जून तीस से शुरू होगी, अगस्त ग्यारह को ख़त्म हो जाएगी। तो जो जो भक्त जाना चाहें वो अपना जाने के लिए आवेदन करें, लेकिन उससे पहले मैं फिर सभी भक्तों से बोलूँगा कि अपना मेडिकल चेकअप करा के जाएं। जी हाँ, मेडिकल चेकअप करा के जाएं, क्योंकि इस बार देखा जा रहा है कि काफ़ी यात्रा जो है वो केदारनाथ गए तो काफ़ी लोग वहाँ से डेथ की खबरें आई कि जो वहाँ पहुँच गए जिनको प्रॉब्लम हुई और ज़्यादातर को शायद हार्ट प्रॉब्लम या लंग से जुड़ी प्रॉब्लम हुई हैं। तो इसीलिए अपना पूरा टेस्ट करा के जाएं, स्पेशली अगर आप सीनियर सिटीजन हैं, अगर आपको कोमॉर्बिड कंडीशन है तो बिना डॉक्टर की अनुमति से ना जाएं। दिल्ली में मोहल्ला क्लिनिक पे भी वैक्सीन लगा करेगी। ठीक है जी, बड़े लोग वड्डी गल्लां, सॉरी छोटे लोग छोटी गल्लां, कुछ तो करो। अब आता हूँ उस टॉपिक पे कि आखिर जो इस बार कोविड हो रहा है उसका मेन सिम्टम, सिम्टम्स में क्या कुछ अलग है। थोड़ा सा अलग है, मैंने खुद नोट करा है कि फीवर सबसे मेन सिम्टम है। कई बार फीवर के अलावा कोई सिम्टम नहीं है, सिर्फ फीवर है। तो खाली फीवर का होना देखो आ, मैं जब जब मेरे पेशेंट आते हैं खाली फीवर करके आज के टाइम पे कि मुझे दो दिन से फीवर है तो मैं कोविड आरटीपीसीआर भी कराता हूँ, उनका सीबीसी भी कराता हूँ, टाइफाइड भी कराता हूँ। अगर मुझे लगता है तो। ऐसा नहीं कि हर पेशेंट का टेस्ट कराता हूँ, हर पेशेंट का टेस्ट मैं तो बिल्कुल नहीं कराता हूँ। और वैसे तो दो तीन दिन हम वेट करते हैं कि, लेकिन ये बात सच है कि अगर खाली फीवर करके पेशेंट आ रहा है तो आप कैसे डिसाइड करोगे इसको कोविड है नहीं है। और अगर आप तीन चार दिन के बाद टेस्ट कराते हो तो फिर उसका कोई मायने नहीं रह जाता, तब तक वो फैला चुका होता है बाकी घर वालों को। तो इस बार यही है हमें जो मुझे लगता है कि मान ही लो यार, मतलब छोड़ दो सारे बंधन, छोड़ दो नियम पे चलना छोड़ दो, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद। जी हाँ, इनकलाब जिंदाबाद, यही करना पड़ेगा। इस कोविड से मुक्ति चाहिए तो शायद मुझे लगता है सारे रूल रूल रेगुलेशन का एक पुलिंदा बांध के उसको कचरे के डिब्बे में फेंकना पड़ेगा, तभी हम बोल पाएंगे कि कोविड जा चुका है। जब तक ये टेस्टिंग होती रहेगी, ये सब चलता रहेगा, तो मुझे नहीं लगता कि, क्योंकि एक ना एक दिन तो सरकार को डिसाइड करना ही है कि भाई हम कब ये उद्घोषणा करेंगे कि कोविड अब ख़त्म हो गया है या नाम के लिए बचा है या एंडेमिक में कन्वर्ट हो चुका है, अब ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। सरकार कब इसकी घोषणा करेगी, यही देखने वाली बात है। सरकार जब घोषणा करेगी तो उसका मतलब होगा कि मास्क भी अब उतार दो। तो शायद जुलाई के बाद, मुझे तो लगता था कि जून के बाद हो जाएगा ऐसा, शायद जुलाई के बाद हो जाए, पर बहुत जल्द है अब ये ये सब डिसीजन बहुत जल्द आने वाले हैं शायद। और इसकी वजह से इकोनॉमी भी बहुत बूम आएगा, क्योंकि सरकार की ये घोषणा एक तरह से कैटलिस्ट का काम करेगी हमारी इकोनॉमी में, ठीक है। इन चीज़ों से बहुत फ़र्क पड़ता है। अगर आज चाइना में अचानक केसेस बढ़ जाते हैं तो मार्केट डाउन हो जाती है, चाइना लॉकडाउन लगा देता है तो मार्केट डाउन हो जाती है, चाइना लॉकडाउन हटा देता है तो मार्केट अप हो जाती है, शेयर मार्केट, ठीक है, और बाकी इकोनॉमिक गतिविधियां भी तेज हो जाती हैं। तो कुल मिला के ये आप लोगों को शायद छोटी बातें लगती होंगी, और पता नहीं कहीं मेरे वीडियो बनाने से भी मार्केट ऊपर नीचे तो नहीं होती। न्यूज़ चैनल वाले हमारे ही जो वक्तव्य जो हम लोग बोलते हैं डॉक्टर्स लोग, तो उसको मैंने सुना है कि जो मैं बोलता हूँ कई बारी तो वहाँ पे बोल रहे होते हैं एक्सपर्ट का कहना है कि, नाम तो हमारा नहीं बताते पर एक्सपर्ट का कहना है कि ऐसा हो सकता है वैसा हो सकता है। तो चलो मुझे खुशी होती है कि एटलीस्ट चलो हमारी हमारा वीडियो कोई तो देखता है ना, भले ही पत्रकार जो हो या वो फिर न्यूज़ चैनल हो, एटलीस्ट देख के कुछ वो उसका समराइज तो करते हैं। चलो थैंक यू वेरी मच. आप लोग अगर ऐसा कर रहे हो, हमें इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप हमारा नाम दो या ना दो, है ना, क्योंकि हमारे और जो मुझे प्यार मिला कलकत्ता में जाके तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता इन सब चीज़ों से, ठीक है। कोई सब्सक्राइब कर रहा है, खुशी तो मिलती है लोग सब्सक्राइब अगर आपको करते हैं, लेकिन जो प्यार मिलता है उसके आगे सब बेकार है। फिर बोलूँगा बाकी सब बेकार है, बस मेरे यार है, ठीक है। सच मेरे यार है, बस यही प्यार है।
सच मेरे यार है, बस यही प्यार है, जिसके बदले में कोई तो प्यार दे, बाकी बेकार है यार मेरे, हो यार मेरे। तो ये सीखा, ये मुझे जो प्यार मिला है अभी जब मैं दो तीन दिन से यहाँ पे नहीं था तो ये यही सीखा है मैंने कि प्यार लो और प्यार दो, दैट्स ऑल. चलो anyways thank you very much. आपका मुन्ना भाई एमबीबीएस।